स्वागत है आप सभी का एक और नए वीडियो में। आज हमारे पास खड़ी है Tata Punch dot EV. ये हमारे सामने जो है इसका सेकंड टॉप वेरिएंट है, लॉन्ग रेंज के अंदर empowered L R dual tone वाला वेरिएंट है। आज के वीडियो में इस वाले वेरिएंट के बारे में हम ए टू जेड बात करने वाले हैं कि ये वाला वेरिएंट आपको क्या कुछ ऑफर कर देता है, क्या आपको इस वेरिएंट के ऊपर जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए, क्या ये variant value for money deal है कि नहीं है, सब चीज़ों को जो है इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा ज़रूर से देखिएगा, आपको सारी चीज़ें इस वेरिएंट के बारे में जो है समझ में आएंगी। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करे वीडियो को कर लेते हैं शुरू। बट उससे पहले अगर आप चैनल पे पहली बार आए हो तो दो मिनट लगा के चैनल को सब्सक्राइब और साथ में बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर लेना, ताकि मैं जब भी कोई ऐसी नई वीडियो डालूँ आपको उसका नोटिफिकेशन जो है ईजिली देखने को मिल जाए। सबसे पहले मैं आपको इस वेरिएंट की चाबी दिखाता हूँ, फिर बात करेंगे एक्स शोरूम प्राइस की, एक्सटीरियर में आपको क्या कुछ देखने को मिलेगा, और फिर चलेंगे इंटीरियर की तरफ और लास्ट में डिसाइड करेंगे कि क्या ये वेरिएंट वैल्यू फॉर मनी है कि नहीं है। सो, सबसे पहले मैं आपको चाबी दिखाता हूँ। चाबी आप देख लो, सेकंड टॉप वेरिएंट की चाबी बिल्कुल आपको सेम देखने को मिलती है। अगर आप Adventure पे भी जा रहे हो तो चाबी बिल्कुल आपको सेम देखने को मिलेगी। चार बटन्स मिल जाते हैं, लॉक, अनलॉक और फॉलो मी का। और इस वाले से बात करोगे तो आप इसका बूट रिलीज कर सकते हो, मैनुअल बूट आता है, पीछे टिपिकल टाटा का लोगो आपको मिल जाएगा। दोनों चाबी जो है बिल्कुल आपको सेम मिलने वाली है इस वेरिएंट के अंदर। इस वेरिएंट के बारे में थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ। ये जो हमारे सामने खड़ा है ये empowered L R long range वाला वेरिएंट है, साथ में dual tone के अंदर है। इसके एक्स शोरूम प्राइस की बात करोगे तो ये वाला वेरिएंट आपको कॉस्ट करेगा thirteen lakh ninety nine thousand rupees. On road के लिए आप वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हो, साथ में आपको डीलरशिप की कॉन्टैक्ट डिटेल्स मिल जाएगी। अगर आपका प्लान बनता है टाटा के किसी भी प्रोडक्ट के लिए तो आप डेफिनेटली डीलरशिप को जो है रीच आउट कर सकते हो। अब मैं ज़रा आपको की का एक और Feature दिखाता हूँ। अगर आप इस वाले बटन को प्रेस करोगे तो इस तरीके से आप जो है कार की हेडलाइट को ऑन कर सकते हो। अगर आपको पार्किंग वगैरह में ढूंढना है, दोबारा प्रेस कर दोगे तो इस तरीके से बंद हो जाएंगे। बाकी अब बात करते हैं डिटेल में कि ये वाला वेरिएंट आपको क्या कुछ ऑफर कर देता है। सबसे पहले तो ये आप कलर देख के बताओ, ये पंच के अंदर नया कलर आ रहा है, साथ में स्पार्कल्स इफेक्ट अगर आप देखना चाहते हो थोड़ा सा गंदा है। बाकी अगर मैं कोशिश करूँ आपको दिख जाए तो एक सेकेंड, तो थोड़ी सी गाड़ी गंदी है। बाकी आप जब प्लान बनाओ इस कलर को एक बार ज़रूर से देखना, आपको पसंद ज़रूर से आएगा ये वाला कलर। बाकी अब बात करते हैं डिटेल में फीचर्स क्या कुछ ऑफर कर देता है। मैंने आपको इसके एक्स शोरूम प्राइस और ओवरऑल एक्सटीरियर में क्या कुछ मिलता है वो बता दिया है। अब बात करते हैं वेरिएंट क्या कुछ ऑफर कर देता है। सबसे पहले तो यहाँ पे आप देखोगे ये पूरा डिफरेंस है। जैसे कि प्लेटफॉर्म वगैरह अगर आपने पुरानी वाली वीडियो देखी होंगी तो उसके अंदर भी मैंने आपको बताया था। यहाँ से आपको जो है इसका चार्जिंग करने का ऑप्शन मिलेगा, सेम पोर्ट वगैरह आता है, मैं ओपन करके आपको दिखा दूंगा। साथ में इलेक्ट्रिकली ओपन कर सकते हो और कभी फंस जाए तो एक और अल्टरनेटिव दिया हुआ है, मैं बोनट जब खोलूंगा आपको दिखाऊंगा। टाटा का लोगो मिल जाएगा, इल्यूमिनेटेड वगैरह नहीं मिलता है। ऊपर आपको जो है कनेक्टेड लाइट मिल जाएगी। ये जो लाइट है ये इसकी चार्जिंग स्टेटस को भी बताती है कितना चार्ज हो रही है जब आप पावर प्लग वगैरह जो है इसका कनेक्ट करोगे। बाकी डीआरएल्स वगैरह की बात करोगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है, साथ में डुअल फंक्शन है, इंडिकेटर्स का काम भी यही करते हैं। और जो हेडलाइट यूनिट है वो बिल्कुल आपको सेम टॉप एंड वेरिएंट वाली देखने को मिलेगी, सिंगल प्रोजेक्टर हेडलैम्प पे एलईडीज के साथ। ऑटोमेटिक वगैरह आती है कि नहीं वो एक बार जब ड्राइवर साइड चलेंगे मैं आपको दिखा दूंगा।
डुअल बैरल आपको जो है फॉग लैंप यहाँ पे देखने को मिल जाती है, जो कि प्रोजेक्टर बेस आपको दी गई है। एक्टिव एयर वेंट्स आपको देखने को मिल जाएंगे, जो कि एफिशिएंसी को कहीं ना कहीं आपके रेंज वगैरह को थोड़ा सा बढ़ाने में हेल्प करेंगे। बाकी टायर की कूलिंग वगैरह में भी ये जो है बहुत बड़ा हेल्प कर देते हैं। नीचे आपको फ्रंट में जो है आपको स्किड प्लेट इसके अंदर देखने को मिल जाएगी। नंबर प्लेट इंस्टॉल करने के लिए आपको एक डेडिकेटेड जगह यहाँ पे आपको दी गई है। कार कभी खराब हो जाती है तो उसका ऑप्शन भी आपको दिया गया है। तो ये सारी चीज़ आपको फ्रंट में मिलेंगी अगर आपने सेकंड टॉप वेरिएंट के ऊपर जा रहे हो Empowered LR के ऊपर। बोनट की बात करोगे कोई भी बदलाव नहीं है, यहाँ पे सेम टाटा वाला डिजाइन आपको देखने को मिल जाएगा। बड़ा अच्छा खासा बोनट आपको दिया गया है। दो आपको वाइपर्स मिल जाएंगे, ऑल दो दो वॉशर भी आपको दिए गए हैं, साथ में रेन सेंसिंग वाइपर का ऑप्शन भी आपको यहाँ पे मिल जाता है। तो ये सारी चीज़ें ओवरऑल यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती हैं। साथ में जो अपना ए पिलर है वो आपको पियानो फिनिश के अंदर देखने को मिलेगा। रूफ रेल्स आपको पियानो फिनिश के अंदर दी गई हैं और जो इसकी रूफ है वो भी आपको पियानो फिनिश के अंदर देखने को मिलेगी, वो आप यहाँ से देख ही सकते हो। लेफ्ट साइड में आ जाओगे, सबसे पहले तो एक बार आप कार देख लो, ऐसी कुछ आपको जो है देखने को मिलेगी। दिखने में बिल्कुल सेम है, पंच जैसी दिखती है, बट थोड़ा सा फर्क है, प्लेटफॉर्म थोड़ा सा फर्क है। अगर आप नीचे से देखोगे तो कोई भी आपको बैटरी वगैरह इसके अंदर जो है विजिबल नहीं होएगी। तो कई कार्स में ये शिकायत थी, जैसे अगर आप टियागो और टिगोर की बात करोगे ईवी में तो उनके अंदर बैटरी जो है पीछे से निकली हुई दिखती थी, और अगर नॉर्मल जो नेक्सॉन आती है उसके अंदर भी कहीं ना कहीं ये है। बट आने वाले टाइम में जो भी आपको ईवीज देखने को मिलेंगी टाटा की, वो इसी प्लेटफॉर्म पर बेस देखने को मिलेगी। इस प्लेटफॉर्म का जो कि इन्होंने नाम दिया है वो एक्टिव रखा है। अब क्यों एक्टिव रखा है वो तो देखो टाटा ही जाने। बाकी बॉडी क्लैडिंग व्हील आर्चेस आपको जरूर से देखने को मिल जाते हैं। डॉट ईवी की बैजिंग आपको डोर पे देखने को मिल जाएगी। और बात करोगे अपने सेकंड टॉप वेरिएंट की तो इसके अंदर आपको अलॉय व्हील्स का ऑप्शन भी मिल जाता है। सेम टॉप एंड वेरिएंट वाले अपने अलॉय व्हील्स यहाँ पे दिए गए हैं। dual tone आपको देखने को मिलेंगे। डायमंड कट अलॉय व्हील्स का ऑप्शन इसके अंदर आपको मिल जाता है। अपोलो के एम्पीरियर नए वाले टायर यहाँ पे आपको दिए गए हैं, जो कि अपोलो ने स्पेशली ईवीज के लिए बनाए हैं। इन्होंने भी अपना जो है लॉन्च इवेंट किया था अपोलो ने, जहाँ पे इन्होंने ये जो है अपने टायर इंट्रोड्यूस किए थे। और पहली कार बन जाती है पंच, जिसके अंदर आपको ये वाले टायर देखने को मिलेंगे, थोड़े से एफिशिएंट और अपने जो है ईवीज के लिए स्पेशली डिजाइन है। सेक्शन आप देख लो one ninety five sixty R sixteen sixteen inch के रिम का साइज यहाँ पे आपको मिल जाता है। आगे पीछे दोनों तरफ डिस्क ब्रेक आपको आ जाते हैं। साथ में A B S C B D standard मिलता है। जो सस्पेंशन वगैरह है वो भी बिल्कुल आपको सेम है। आगे मैकपर्सन आ जाते हैं, पीछे आपको कपल टॉर्जन एक्सल बीम के साथ जो है दिए गए हैं। और अच्छे खासे डोर पे इतनी बड़ी सी आपको क्लैडिंग जरूर से मिल जाती है। तो एसयूवी लुक आपको बहुत हद तक लग सकता है, बट आप इसको माइक्रो एसयूवी सेगमेंट में ही कंसिडर करना। अगर आप सोच रहे हो कि मैं नेक्सॉन को छोड़ के इसके ऊपर आऊँगा, प्राइस बचाना चाहते हो तो डेफिनेटली आ सकते हो। बट अगर आप ये माइंडसेट देख रहे हो कि हाँ ये नेक्सॉन के बराबर लगती है या नेक्सॉन जैसी ही है, तो ये आपकी थोड़ी गलतफहमी है। नेक्सॉन इससे थोड़ी सी बड़ी है, उसके डायमेंशंस में अगर आप बात करोगे लेंथ बिल्कुल हो सकता है सेम लगे, बट हाइट में थोड़ा सा फर्क है, स्पेस वगैरह में भी आपको फर्क मिल जाएगा। बाकी रियर डोर को खोलने के लिए आपको आपको सेम ऑप्शन दिया गया है जो नॉर्मल पंच के अंदर आता है। पीछे आ जाएं तो पीछे से एक बार आप कार देख लो, ऐसी कुछ आपको देखने को मिलेगी। सबसे ऊपर बात करें तो यहाँ पे आपको जो है इसका पियानो फिनिश में शार्क फिन एंटीना देखने को मिल जाएगा।
LED based high mount stop lamp आपको दी गई है और यहाँ पे बात करोगे रियर वाइपर मिल जाएगा, वॉशर यहाँ पे प्लेस किया गया है, रियर डिफॉगर वाइपर दोनों चीज़ें मिल जाती हैं और सेम आपको जो है अपना टाटा का लोगो देखने को मिलेगा, पहले से बहुत हद तक जो है बदल चुका है। इसमें आप देखो कैसा लोगो है और अगर आप नेक्सॉन की बात करोगे तो इसके अंदर आप लोगो देखो, लोगोज में भी कई जगह जो है इन्होंने बदलाव किया है। बाकी पियानो फिनिश में पंच डॉट ईवी की बैजिंग आपको मिल जाती है। सेफ्टी में आपको दो सेंसर्स दिए गए हैं। कैमरे की बात करोगे तो वो आप यहाँ पे देख सकते हो इसका कैमरा। बाकी सेफ्टी रिफ्लेक्टर आपको मिल जाता है, रियर स्किड प्लेट आपको दी गई है। और नीचे से देखोगे तो एक बार कंप्लीट सेटअप आपको दिखा देता हूँ। और एक चीज़ आप देखो, ये चीज़ आप कमेंट सेक्शन में बताओ, टाटा ने बोला है कि ये फाइव स्टार लेके आएगी, मतलब ये कैसी क्वालिटी है, ये पूरा ही पिचक रहा है, मतलब अंदर जा रहा है। बाकी इसके लिए देखो, इससे सेफ्टी को जज मत करना, ये तो मैं मजाक कर रहा था थोड़ा सा, ये साइड हटा देते हैं इसको। बाकी आ जाए अपने इस साइड तो बिल्कुल सारी चीज़ आपको सेम मिलने वाली है, बस एक चीज़ का फ़र्क है, इस जगह पे आपको रिक्वायर्ड सेंसर मिल जाता है और पंच डॉट ईवी की बैजिंग आपको इस जगह पे आ जाएगी। बाकी पियानो फिनिश में मैंने ये चीज़ बता दी, आपके ओआरवीएम्स वगैरह मिलते हैं। अब चले अपने इंटीरियर की तरफ, तो सबसे पहले आप डोर देख लो, वाइड 90 ओपनिंग वाले डोर मिलते हैं जो कि पंच के अंदर पहले भी आते थे और साथ में अल्ट्रॉस के अंदर भी आते हैं। हो सकता है आने वाले टाइम में आपको अल्ट्रॉस भी अपनी ईवी के अंदर देखने को मिले। बाकी बोतल होल्डर वगैरह आप देख सकते हो, पावर विंडो का स्विच आपको मिल जाएगा। डार्क ग्रे फिनिश में आपको जो है इसका डोर लीवर देखने को मिल जाता है, ट्यूटर आप देख सकते हो, स्पीकर आपको यहाँ पर मिल जाएगा। तो ये सारी चीज़ें मिल जाती हैं। और अंदर आ जाएँ, इसको करते हैं साइड। ये आप पूछोगे क्या चीज़ है तो मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। इसके अंदर आपको जो है अपना 3.3 किलोवाट वाला या आप 3.7 इसे बोलो, वॉल चार्जिंग बॉक्स मिलता है। बोले तो चार्जर नहीं है ये, एक तरीके का बॉक्स है जिसको आप अपनी पार्किंग वगैरह में सेफली लॉक करके जो है रख सकते हो। इसके अंदर आपको सेफ्टी स्विच वगैरह, सेफ्टी एमसीबी वगैरह वो चीज़ें देखने को मिलती हैं। अगर आप देखना चाहते हो, एक मैं फोटो पिन कर दूंगा, आप उसको देख लेना, आपको क्लियर हो जाएगा किस चीज़ के बारे में मैं जो है बात कर रहा हूँ। बाकी इस जगह पे बात करोगे, यहाँ पे आपको सॉफ्ट ओपनिंग के साथ ग्रैब हैंडल मिल जाता है, कोटू को आप देख सकते हो। एयरबैग की बेसिंग आपको आ जाएगी। इस वाले वेरिएंट के अंदर आपको छह एयरबैग अपने जो है स्टैंडर्ड देखने को मिलते हैं। सीट के पीछे पॉकेट्स आ जाती हैं, सेम पॉकेट आपको इस जगह पे दी गई है। और जो अपनी सीट्स हैं इस वाले वेरिएंट के अंदर आपको सिंगल टोन फैब्रिक सीट्स का ऑप्शन मिलेगा। बट अगर आप पीछे वाले पार्ट की बात करोगे इस तरीके से तो वो ग्रे फिनिश में आता है। आप इसे dual tone बोलना चाहते हो तो बोल सकते हो, बट है ये सिंगल टोन क्योंकि फ्रंट की तरफ पे कोई भी और ट्रीटमेंट का यूज़ जो है नहीं देखने को मिलता है। बाकी आइसोफिक्स सेल सीट एंकर्स आप देख सकते हो, थ्री पॉइंट सीट बेल्ट सभी पैसेंजर के लिए आपको देखने को मिल जाती है। आर्म रेस्ट आपको इसके अंदर आ जाएगी। एक बार इसको निकाल के दिखाऊँ मैं आपको तो यहाँ पे आप देख लो कोई भी कप होल्डर वगैरह का ऑप्शन नहीं आता है। थोड़ा सा यहाँ पे टाटा ने थोड़ी बदतमीजी कर दी। बाकी अपने एडजस्टेबल हेडरेस्ट आपको मिल जाते हैं, ये सारी चीज़ें आती हैं। बाकी सिल्वर फिनिश में इंसर्ट आप देखना चाहते हो वो भी ऑप्शन मिल जाएगा। सेम नेक्सॉन के अंदर जब नेक्सॉन आई थी मैंने आपको ये चीज़ दिखाई थी, उसके अंदर भी मल्टीपल जगह पे इस टाइप के इंसर्ट थे। बाकी फ्लोर ऑलमोस्ट फ्लैट है क्योंकि ईवी के लिए ऑल न्यू प्लेटफॉर्म ये जो है डिज़ाइन किया है, तो ये बनता भी है, ऑलमोस्ट फ्लैट फ्लोर है। तीन बंदे कंफर्टेबली बैठ सकते हैं, अच्छी खासी रिक्लाइन पोजीशन है, कोई दिक्कत ऐसी नहीं होगी। कंफर्ट के बेसिस पे अगर आप इसे जज करना चाहते हो तो डेफिनेटली सुपीरियर आपको जो है कंफर्ट इसके अंदर देखने को मिलेगा। साथ में साइलेंट है, नॉइज़ वगैरह तो आप भूल ही जाओ कि आपको कुछ फील होगी। टायर नॉइज़ वगैरह कितनी आती है, जो एम्पीरियर टायर इसमें यूज़ किए हुए हैं वो तो देखो चलाने के बाद ही पता लग सकता है, पहले तो मैं कुछ बोल नहीं सकता हूँ इसके बारे में।
तो ये सारी चीज़ें मिल जाती हैं आपको इस जगह पे। बाकी अगर आप कुछ पूछना भी चाहते हो तो कमेंट सेक्शन में पूछ लेना, मैं आपका रिप्लाई ज़रूर से दे दूंगा। अब चलते हैं अपने ड्राइवर साइड पे। सबसे पहले तो आप ड्राइवर वाली सीट दे लो, देख लो, यहाँ पे आपको हाइट स्टेबल का ऑप्शन मिल जाता है, एयरबैग की बेजिंग आपको यहाँ पे मिल जाएगी। उसके अलावा ईवी है तो सिर्फ दो पैडल्स आपको मिलते हैं, ब्रेक और एक्सीलेटर का डेड पैडल आपको दिया गया है, स्टार्ट स्टॉप बटन आपको मिल जाएगा। और डोर ट्रिम की बात करोगे तो सारी चीज़ें बिल्कुल आपको सेम मिलती हैं। इसके अंदर आपको अपने मिरर की बात करोगे तो इलेक्ट्रिकली एडजस्टमेंट, ऑटो फोल्ड दोनों का ऑप्शन मिल जाता है। चारों पार विंडो दिए गए हैं, चाइल्ड सेफ्टी का लॉक आपको मिल जाएगा, ट्यूटर यहाँ पर प्लेस किया गया है, मिरर्स आप देख सकते हो, सॉरी ट्यूटर्स आपको आगे वाले यहाँ पे मिलते हैं, ये सिर्फ डिजाइन है, पीछे वहीं पे आते हैं। और जो अपना स्टीयरिंग व्हील है वो आप देख लो, नेक्सॉन वाला बिल्कुल आपको सेम देखने को मिलेगा। स्टिचिंग में थोड़ा सा फर्क है, dual tone स्टिचिंग का ऑप्शन मिलता है, लेदर भी dual tone है। और स्टिचिंग की बात करोगे तो ईवी वाली स्टिचिंग यहाँ पे आपको दी गई है और ठीक है। बट ये वाला जो लेदर आप देख रहे हो ये गंदा ज़रूर से जो है बहुत ईजिली हो जाएगा, आपको मेंटेनेंस वगैरह करना पड़ेगा। बाकी इल्यूमिनेटेड टाटा का लोगो आपको मिल जाता है, क्रूज कंट्रोल वगैरह के ऑप्शन भी आपको यहाँ पर मिल जाते हैं, तो आप देख सकते हो व्यू वगैरह आप चेंज कर सकते हो अपने इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर का। इंफोटेनमेंट के कंट्रोल्स यहाँ पे आपको दिए गए हैं और रेन सेंसिंग वाइपर के कंट्रोल्स मिल जाते हैं। ऑटोमेटिक हेडलाइट के कंट्रोल्स यहाँ पे आपको दिए गए हैं। और स्टीयरिंग की एडजस्टमेंट की बात करोगे तो सिर्फ आपको टिल्ट का ऑप्शन मिलता है, टेलीस्कोप यहाँ पे नहीं आता है। और जो इंफोटेनमेंट है वो आपको यहाँ पे जो है ट्वेल्व इंचज़ का देखने को मिलेगा, बिल्कुल सेम है, सारे फीचर्स अभी मैं बताऊंगा। बाकी एसी वेंट्स वगैरह आप देख सकते हो। और ये जो पैनल आप देख रहे हो थोड़ी थोड़ी आपको नेक्सॉन की याद दिलाएगा। नेक्सॉन से ऑलमोस्ट 80% पार्ट जो है Tata Punch जो है शेयर करती है, इसी वजह से कॉस्ट इतनी ज़्यादा कम नहीं हुई है क्योंकि बॉडी वगैरह प्लेटफॉर्म वगैरह ही थोड़ा नया है, बाकी मोटर वगैरह की कैपेसिटी कम है, हल्की सी Battery Pack कम है, उन चीज़ों को मिला के ही थोड़ी से जो है पैसे इसके कम हुए हैं। बाकी अगर आप कंपेयर करना चाहते हो सारी चीज़ें सेम रख दोगे तो नेक्सॉन वाले ही प्राइसिंग इसके बनेंगे। जैसे मैंने आपको बताया था स्टार्टिंग में ये तेरह लाख निन्यानवे हज़ार कॉस्ट करती है, तो अगर आप इसे नेक्सॉन में लेने जाओगे तो नेक्सॉन इससे लगभग लगा लो एक डेढ़ लाख महंगी पड़ेगी अगर आप सेम Feature देखना चाह रहे हो उसके अंदर। तो ये चीज़ है। बाकी पैनल में आप आपको बता रहा था थोड़ा सा अलग टॉपिक पे चले गए थे। यहाँ पे आपको गन लॉक अनलॉक करने का ऑप्शन मिल जाएगा, फॉग लैम्प के बटन्स हैं, हिल डिसेंट कंट्रोल का ऑप्शन मिल जाएगा, हज़ार ऑन करना चाहते हो उसका स्विच है, बूट रिलीज करने, लॉक अनलॉक, एसी वेंट्स के कंट्रोल्स, एयर वेंट की स्पीड को कम ज़्यादा करने के ऑप्शन आपको दिए गए। नीचे भी कुछ शॉर्टकट बटन है, टेम्परेचर को कम करना चाहते हो उसको ऑप्शन दिया गया है। साथ में एक और यहाँ पे ऑप्शन आता है जिस वाले बटन को आप प्रेस करके इसका फ्रंट चार्जिंग पोर्ट खोल सकते हो, उसके लिए कार बंद होनी चाहिए अगर आप देखना चाहते हो तो। मैं एक बार आपको दिखाता हूँ, ये चीज़ आप देख लो, इस तरीके से आपको सुनने मिलेगा। अगर आप इस वाले बटन को प्रेस करोगे तो इसका चार्जिंग पोर्ट जो है खुल जाता है, बट हम गाड़ी जो है स्टार्ट कर लेते हैं दोबारा से, और जैसे स्टार्ट होगा देखो ये जो है गायब हो जाएगा आपके सामने। तो ये चीज़ है। बाकी यहाँ पे आप देखोगे तो चार्जिंग पोर्ट्स वगैरह आपको सेम मिलते हैं। थोड़ा सा एसी वेंट को हल्का सा कम कर लेते हैं। U S B A type है, सी टाइप आपको मिलेगा, फाइव वोल्ट थ्री एम्पियर का, ट्वेल्व we का एक पावर आउटलेट यहाँ पे आपको दिया गया है। जिसकी क्वालिटी की बात करोगे तो डेफिनेटली अगर आप टिगोर वगैरह या टियागो से कंपेयर कर रहे हो तो बहुत बढ़िया वाली फिनिशिंग है, साथ में स्प्रिंग वाला मैकेनिज्म है तो अपना पी ऑटोमेटिकली इस तरीके से जो है आ जाता है।
ट्वेल्व ही मेंशन किया गया है, क्रोम का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। नीचे भी अच्छी खासी स्पेस है और इस जगह पे बात करोगे तो आपको थोड़ा थोड़ा सा याद आ जाएगा, नेक्सॉन पुरानी वाली और नई वाली के अंदर सेम ही आता है। लॉन्ग रेंज की अगर आप बात करोगे, पार्किंग रिवर्स न्यूट्रल ड्राइव का ऑप्शन मिलेगा। अगर आप लोअर वेरिएंट्स के अंदर जा रहे हो तो उसके अंदर नॉर्मल वाला आता है, स्क्रीन वाला सिर्फ ऊपर के दो वेरिएंट्स के अंदर आएगा, Empowered और Empowered Plus में। और यहाँ पे आपको दो मोड्स मिल जाते हैं,
Sport drive mode activated.
इस तरीके से आपको सुनने मिलेगा। अगर आप इस वाले बटन को प्रेस करोगे
Economy drive mode activated.
तो आपको बेसिकली तीन मोड्स मिलते हैं। फॉल्ट में बात करोगे तो सिटी मोड पे रहती है, इको और स्पोर्ट आपको दो मोड अलग से मिल जाते हैं। इलेक्ट्रॉनिक पार्किंग ब्रेक मिलेगा, ये भी सिर्फ टॉप एंड वेरिएंट के अंदर आएगा, Empowered और Empowered Plus. लोअर वेरिएंट्स में मैनुअल हैंड ब्रेक आता है। यहाँ पे की रखने के लिए अच्छी खासी स्पेस दी गई है, पूरा का पूरा पियानो फिनिशिंग है, तो स्क्रैचेस वगैरह आ जाएंगे, बट दिखने में बहुत प्रीमियम लगता है। दो कप होल्डर्स आपको दिए गए हैं और अगर आप प्रोटेक्ट करना चाहते हो तो आप डेफिनेटली पीपीएफ वगैरह या कुछ भी अगर आप कोटिंग वगैरह कराना चाहते हो डेफिनेटली जा सकते हो उस चीज़ पे। फैब्रिक रैप आर्मरेस्ट आपको दी गई है, इतना कुछ आपको स्पेस मिल जाएगा, ज़्यादा कुछ खास बड़ी है नहीं। पर्स वगैरह रखना चाहते हो तो रख सकते हो। साथ में मैग्नेटिक अटैचमेंट जो है यहाँ पे आपको मिलता है, इस तरीके से आपको क्लिक आवाज़ आ रही होगी, इस तरीके से आप सुन सकते हो। सेम डैशबोर्ड वगैरह है, पंच वाला कोई भी बदलाव नहीं है। और जो ग्लोबॉक्स का साइज़ है वो आप देख लो, आपको कूल्ड और लाइटिंग दोनों का ऑप्शन यहाँ पे जो है देखने के लिए मिल जाता है, जो कि अच्छी चीज़ है। पंच डॉट ईवी की आपको जो है बुकलेट यहाँ पे मिल जाएगी। इसको कर देते हैं बंद और इसको अपने नॉर्मल जगह पे जो है इंस्टॉल कर देते हैं, क्योंकि ये किसी और की कार भी बन सकती है। अब डिटेल में बात करते हैं कि यहाँ से आप देखोगे तो ट्रिप इन्फॉर्मेशन है, व्हीकल में यहाँ सारे आपको टीपीएमएस से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। हिस्टोग्राफ है जो कि आपको नेक्सॉन वगैरह मैंने आपको बताया होगा, ये ड्राइव रिलेटेड आपको ग्राफ दिखाता है, रीजन और पावर आपने किस हिसाब से यूज़ की है। वैसे आपको यहाँ पे भी दिखाता रहता है इस जगह पे अगर आप देखोगे, और अगर आप लेवल की बात करोगे रीजनरेशन की, वो आप यहाँ पे देख सकते हो। बट इस तरीके से ग्राफ फॉर्मेट में भी ये जो है दिखाता रहता है, अगर आप रियल टाइम में मॉनिटर करना चाहते हो कर सकते हो। सारे पैसेंजर की सीट बेल्ट वार्निंग आ जाएगी, टाइम वगैरह आप देख सकते हो, गियर इंडिकेटर्स वगैरह है, डी आर एल्स ऑन है तो उसकी लाइट यहाँ पे है, कंपास अभी नॉर्थ ईस्ट साइड में फोकस कर रखा है तो वो आप देख सकते हो। आउटसाइड टेम्परेचर अभी 36 डिग्री फिलहाल जो है ये हो रखा है, अगर आपको फोकस में दिख जाए, थोड़ा सा जूम करके अगर मैं आपको दिखाऊं, यहाँ पर फिलहाल रेंज आप देख सकते हो 107 किलोमीटर की रेंज दिखा रहा है, जबकि बैटरी चार्ज है अपनी 33%, इको मोड पे है। और अगर आप चेंज करोगे तो रियल टाइम में आप रेंज देखना,
Sport drive mode activated.
और अगर आप इकोनॉमी मोड एक्टिवेट करोगे
Economy drive mode activated.
तो इस हिसाब से आप जो है इसको कर सकते हो। दोबारा प्रेस करोगे
City drive mode activated.
तो सबसे ज़्यादा जो है इकोनॉमी मोड पे ये जो है रेंज दे रहा है। बाकी यहाँ पे आप सिटी वगैरह देख सकते हो, ओडोमीटर रीडिंग्स वगैरह है, तो ये सारी चीज़ें दिखाता है। उसके अलावा अगर आप व्यू चेंज करना चाहते हो, अगर मैं आपको यहाँ पे दिखाऊं तो यहाँ पे एक व्यू का बटन दिया गया है, इसको आप प्रेस करोगे तो इस तरीके से आप जो इसके लेआउट को चेंज कर सकते हो। आपको जैसा रिक्वायरमेंट है उस हिसाब से जो है आप इसको चूज कर सकते हो।
तीन ऑप्शन बेसिकली आपको यहाँ पे जो है मिल जाते हैं। हिस्टोग्राफ आप बीच में आ गया, रेंज वगैरह इस तरीके से दिखा रहा है, दोबारा प्रेस करोगे तो आप देख ही सकते हो। तो आपको जैसा रिक्वायरमेंट है उस हिसाब से देख सकते हो। बाकी रीसेट वगैरह करने का ऑप्शन मिल ही जाता है, क्रूज कंट्रोल वगैरह मैंने आपको बता ही दिया। वॉइस कमांड का Feature है, एयरबैग की बेसिंग आप यहाँ पे देख सकते हो अगर आपको क्लियर हो जाए। इंफोटेनमेंट की बात करें तो इसके अंदर आपको वायरलेस कनेक्टिविटी के साथ एप्पल कारप्ले एंड्रॉइड ऑटो मिल जाता है। कनेक्टेड फीचर्स आपको इसके अंदर मिल जाएंगे, इनबिल्ट AQI वगैरह आप देख सकते हो। साथ में अगर आप होम मेन्यू पे आप चलोगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो Android Auto, Apple CarPlay, Amazon Alexa, AQI, climate control, dot EV के अंदर आपको कई सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे। ये आप देख ही सकते हो। ईवी सेटिंग्स वगैरह हैं, किस हिसाब से आपको जो है अप्रोच लैंप वगैरह यूज़ करनी है वो आप कर सकते हो। अभी फ़ैन कितने अपने नंबर पे है वो आप देख सकते हो। तो ये कुछ हैं फीचर्स। उसके अलावा नीचे स्लाइड करोगे तो यहाँ पे साउंड मोड है, सेटिंग्स है, radio, quick setting, phone settings, voice assistance है, वीडियो प्लेयर आपको मिल जाएगा। वीडियो प्लेयर खड़ी गाड़ी पे ही काम करता है, चलती गाड़ी पे काम नहीं करेगा। साथ में आप इसके अंदर जो गेम वगैरह भी खेल सकते हो। जब लॉन्च हुई थी तो हो सकता है आपने देखा होगा, अगर नहीं भी देखा है तो मैं एक वीडियो पिन कर दूंगा, आप उसको देख लेना। टाटा की वेबसाइट से डाउनलोड करके मैं आपको लगा के दे दूंगा। अब जरा इसका साउंड क्वालिटी चेक करके दिखाता हूँ। जस्ट आपको इस पर क्लिक करना है और मैं साउंड बढ़ाऊंगा, आप सुनना। आपको कैसी लगी साउंड कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बता सकते हो। इसको कर देते हैं बंद, थोड़ा सा ज़्यादा ही हो गया, बाकी ठीक है। और लाउडनेस अच्छी है, क्लियरिटी भी अच्छी है, बट बेस थोड़ा सा अगर ज़्यादा आप तेज़ कर देते हो तो थोड़ा सा डिस्टॉर्शन वगैरह आने लगता है। बाकी यही सारी चीज़ आपको मिल जाती हैं। बाकी अब चल लेते हैं अपने बोनट की तरफ। अब मैं आपको जो मैनुअल लीवर्स वगैरह दिखा रहा था और उसके पावर फिगर्स के बारे में थोड़ा सा बताता हूँ।
Take out the key fob.
इस तरीके से आपको सुनने के लिए भी मिलेगा कि खोलते हैं बोनट,
Bonnet open, please check.
इस तरीके से ये बताती भी रहती है। अगर आप जो भी चीज़ ओपन करोगे तो वो बताती रहती है। बाकी अगर मैं कुछ भूल रहा हूँ कमेंट सेक्शन में एक्स्ट्रा भी पूछना चाहते हो डेफिनेटली पूछ लेना, मैं आपको रिप्लाई दे दूंगा। बाकी अब इसको उठाते हैं बोनट को, आपको इंसुलेशन वगैरह देखने को मिल जाएगी। थोड़ा सा I think ये कवर वगैरह लूज हो गया है इसलिए निकल गया है। बाकी ईवी की बेजिंग आप देख सकते हो, फुल कवर्ड है। एक्सटर्नल बैटरी आपको मिल जाएगी, दोनों कूलेंट्स वगैरह है, मैंने कई बार आपको दिखाया होगा अगर आप चैनल पर रेगुलर होगे। और अगर आप पहली बार भी आए हो तो कोई बात नहीं, मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ से फिल करोगे आप इसके अंदर वॉशर, अपना ये बैटरी का कूलेंट है, मोटर का कूलेंट आपको इस जगह पर मिलेगा, एक्सटर्नल बैटरी वगैरह है। और जो मैनुअल लीवर आप, आपको मैं दिखा रहा था, अब आप देखो आपको इस तरीके से खींचना है, कभी बैटरी वगैरह डेड हो जाए तो इस तरीके से ये आपका कवर निकल जाएगा। बाकी यहाँ से ये भी थोड़ा सा अपना जो है बाहर आ चुका है, इसको फिट कर देते हैं इस जगह पे। बाकी चार्जिंग पोर्ट के बारे में बता बात करोगे तो same C C S type two वाला आपको मिलता है। डीसी फास्ट चार्जिंग है, एसी फास्ट चार्जिंग का ऑप्शन भी मिल जाएगा, साथ में व्हीकल टू लोड का ऑप्शन भी मिल जाता है। चार्जिंग स्पीड्स वगैरह की बात करोगे उससे पहले मैं आपको थोड़ा सा मोटर के पावर फिगर्स के बारे में बताता हूँ। इसको हल्का सा लॉक कर देते हैं, तो इसको कर देते हैं बंद अपना। अब बात करते हैं अपने मोटर वगैरह की। सबसे पहले तो यहाँ पे आपको जो मोटर देखने को मिलेगी वो सेम है, single phase AC synchronous motor, permanent magnet type motor है, जिसके पावर फिगर्स के बारे में बात करोगे तो यहाँ पे आपको 90 किलोवाट की मैक्सिमम आउटपुट मिलती है, जिसको बीएचपी में अगर आप बात करोगे तो 100 बीएचपी की पावर और अपना 190 एनएम का टॉर्क आपको देखने को मिलेगा। अगर आप इसको सेल्टॉस वगैरह क्रेटा वगैरह से भी कंपेयर कर रहे हो तो पावर आप सोच ही सकते हो कितनी ज़्यादा है। और साथ में ईवी है तो आप भूल ही जाओ कि कोई गाड़ी इसके मुकाबले की है मार्केट में। अब ये पावर फिगर्स हो गई, थोड़ा सा रेंज वगैरह के बारे में बता देता हूँ। इसके अंदर सबसे पहले तो दो Battery Pack का ऑप्शन मिल जाता है, एक अपना 25 किलोवाट और एक अपना 30.5 किलोवाट। दो Battery Pack है। लॉन्ग रेंज के अंदर आपको 30.5 किलोवाट की बैटरी मिलेगी, जिसके अंदर अगर आप रेंज की बात करोगे तो 421 किलोमीटर की रेंज जो है एआरआई क्लेम करती है। अगर आप रियल लाइफ में बात करोगे नब्बे अस्सी के आसपास या सौ के आसपास अगर आप गाड़ी चलाओगे तो 300 प्लस आपको जो है रेंज इजीली देखने को मिल जाएगी। और अगर आप प्यार से चलाओगे 80 के आसपास क्रूज कंट्रोल पर डाल के चला रहे हो तो डेफिनेटली आपको क्लोज टू 350 भी मिल सकती है। बाकी आपके चलाने पे आप कैसे चलाओगे, और जो वारंटी वगैरह मिलती है वो सेम मिलती है जो इनकी नॉर्मल सभी ईवीज पे आती है। बैटरी पे one lakh sixty thousand kilometre और आठ साल, कार पे बात करोगे तो one lakh thirty five thousand kilometre और तीन साल। ये कुछ वारंटी वगैरह है जिसको कि आप एक्सटेंड भी कर सकते हो डेफिनेटली, बट बैटरी की जो वारंटी है उसको आप एक्सटेंड नहीं कर सकते। I P sixty eight water rating है, तो अगर आपको लग रहा है कि पानी वगैरह से ये खराब हो जाएगी तो वो चीज़ आप भूल जाओ। एक वीडियो पिन कर दूंगा, आप उसको देख लेना। मैंने स्पेशली अपनी खुद की कार टियागो ईवी को जो है, जो गन से अपना जो प्रेशर वॉशर जो होता है उससे वॉश कराई थी, पूरा कैबिन मैंने खुद ने वॉश करी थी, कोई भी इशू इसके अंदर नहीं बनता है। सो, ये थी हमारी आज की वीडियो पंच ईवी के सेकंड टॉप वेरिएंट के ऊपर Empowered LR। Comment section में ज़रूर से बता सकते हो। देखो सारे फीचर्स आपको मोटा मोटा मिल रहे हैं, जिसका एक्स शोरूम प्राइस सिर्फ चौदह लाख रुपए आप लगा के चलो तो डेफिनेटली अगर आप इसे ऑन रोड भी कंसिडर करोगे तो लगा के चलो पंद्रह लाख के ब्रैकेट में अगर आपको ये सारे फीचर्स, सेफ्टी रेटिंग्स वगैरह और साथ में ईवी वगैरह, अलॉय व्हील्स वगैरह सारे फीचर्स जो मोटा मोटा मिल जा रहे हैं, तो आप बता सकते हो कि क्या आपको ये वैल्यूएबल डील लगती है कि नहीं लगती है। क्योंकि अगर आप ये सारे फीचर्स अगर आप अपने एक्स यू वी फोर डबल के अंदर भी लेने जाओगे तो वो आपको अठारह लाख के आसपास एक्स शोरूम कॉस्ट करेगी, और नेक्सॉन में लेने जाओगे तो वो भी महंगी है। तो कहीं ना कहीं ये जो है उन सब के बीच में लाई कर देती है, तो डेफिनेटली ये जो है बेटर डील बन सकती है मेरे हिसाब से, best value for money variant ये है। बाकी अपनी राय आप कमेंट में शेयर कर सकते हो। सो कर देते हैं इस वीडियो को यहीं पे एंड। आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे किसी और नई वीडियो के अंदर। जब तक के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर सकते हो। सो वीडियो देखने के लिए आपका थैंक यू सो मच।